हिंदी के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जनरल इलेक्ट्रिक को लेकर आई एक बुरी खबर के बारे में। हम सबको पता है कि जनरल इलेक्ट्रिक इस समय सप्लाई चेन इशूज से परेशान है और उसके बाद से लगातार एक के बाद एक जो नई डिलीवरी टाइमलाइन है इंजन डिलीवरी को लेकर यह जनरल इलेक्ट्रिक के द्वारा प्रपोज की जाती रही है। और हम सब इस उम्मीद में थे कि शीघ्र अतिशीघ्र जो इंजन की डिलीवरी है ये भारत को शुरू कर दी जाएगी। लेकिन आपको बता दें, अक्टूबर की जो रिव्यू मीटिंग है वो हो चुकी है और अभी एक बुरी खबर सामने आ रही है जहां पर जनरल इलेक्ट्रिक इन इंजन्स को डिलीवर करने में असमर्थ है। जी हाँ, आपने सही सुना, ये इंजन अभी भी जनरल इलेक्ट्रिक की तरफ से डिलीवर नहीं किए जा सके हैं और November में भी इनके डिलीवर किए जाने के कोई चांसेस या कोई आसार नज़र नहीं आ रहे हैं। रही बात दिसंबर की, तो दिसंबर में जो काम होता है वो ऑलमोस्ट ठप होता है, इसलिए अब जो उम्मीद है वो इस वर्ष के बाद अगले वर्ष की शुरुआत में ही की जा रही है कि जनरल इलेक्ट्रिक जो इंजन डिलीवरी है ये शुरू कर सकती है। अब इस घटनाक्रम को अलग-अलग एंगल्स से जोड़कर देखा जा रहा है। पहला एंगल जो जोड़ के देखा जा रहा है ये कनाडा और भारत के बीच में जो इश्यूज चल रहे हैं, जहां पर कई बार अमेरिका कनाडा के पक्ष में बोलता नजर आया है, उससे जोड़कर देखा जा रहा है। तो आपको बता दें कि इस समय ओवरऑल जो इंजन प्रोडक्शन है जनरल इलेक्ट्रिक का, ये बुरी तरीके से प्रभावित है, इसमें अभी कोई संदेह नहीं है, क्योंकि जनरल इलेक्ट्रिक इस समय जो सिर्फ F four one, F four zero four ही नहीं बल्कि दूसरे इंजन प्रोग्राम में भी स्ट्रगल कर रही है और उसके पीछे का जो मुख्य कारण था ये सप्लाई चेन इश्यूज बताया जा रहा है। अब क्योंकि यहाँ पर भारत के पास इस समय कोई और ऑप्शन नहीं है, इसके लिए भारत की दिक्कतें और भी बढ़ सकती हैं। हाँ, अब लोगों के मन में ये रोष भी है कि हम तत्काल तौर पर किसी दूसरे अल्टरनेट ऑप्शन के तौर पर देख सकते हैं, तो जी हाँ, हमें देखना चाहिए और अगर देखना है तो यही सही समय है, क्योंकि मान लीजिए अगर हम कोई नए इंजन को कंसिडर भी करते हैं तो उसके आने में हमें एक लंबा वक्त का इंतज़ार या एक लंबा समय का वेट करना पड़ सकता है। क्योंकि आपको बता दें, इस समय दुनिया में तीन से चार ही या चार से पाँच ऐसे ही कंपनियां हैं जो इन एयरक्राफ्ट का, इन एयरक्राफ्ट इंजन का निर्माण करती हैं। जिनमें पहली है जनरल इलेक्ट्रिक, दूसरी है रशिया की यूनाइटेड इंजन कॉरपोरेशन, तीसरी है फ्रांस की सैफरान, चौथी है रोल्स रॉयस और पांचवी है प्रैट एंड विटनी। अब यहाँ पर सिर्फ जनरल इलेक्ट्रिक के ही इंजन ऐसे हैं जो इस समय तेजस के साथ कंपैटिबिलिटी को रखते हैं और United engine United engine corporation जो है उसके बनाए गए इंजन्स भी हमारे तेजस को पावर कर सकते हैं। लेकिन इसके अलावा अगर आप सैफरान की बात करते हैं, रोल्स रॉयस की बात करते हैं या प्रैट एंड विटनी की बात करते हैं, तो इनके पास अभी कोई भी ऐसा इंजन नहीं है जो तेजस के रिक्वायरमेंट को पूरा कर सके। क्योंकि आपको बता दें कि जो सैफरान का एम एटी एट इंजन है ये उतना थ्रस्ट जनरेट नहीं करता जितना सिंगल इंजन कॉन्फ़िगरेशन में तेजस को चाहिए। हाँ, फ्रांस ने कुछ इंजन ऑफर ज़रूर किए हैं, लेकिन वो सभी अभी ऑन पेपर है, वो प्रैक्टिकली बन के तैयार नहीं है और उनके बनने, उनके सर्टिफिकेशन और प्रोडक्शन रेडी होने में अभी तकरीबन सात से आठ वर्ष का समय लग सकता है। तो ऐसे में हमारे पास दो ही ऑप्शन ऐसे हैं जिनके तरफ हम गौर कर सकते हैं। पहला तो हो गया F404, जो कि हम जनरल इलेक्ट्रिक से ऑलरेडी ले रहे हैं और इस उम्मीद के साथ हम आगे बढ़ेंगे कि शायद ये जो इंजन है इनसे रिलेटेड इश्यूज रिजॉल्व कर लिए जाएँ और भारतीय वायुसेना के तेजस प्लेटफॉर्म के लिए इंजन की डिलीवरी शुरू कर दी जाए।
दूसरा ऑप्शन हमारे पास आर डी थर्टी थ्री और R D ninety three M A engine का बचता है, जो कि यूनाइटेड इंजन कॉरपोरेशन यानी रशिया है उसके द्वारा बनाए जाते हैं। लेकिन आपको बता दें कि भले ही ऑन पेपर इनके थ्रस्ट लेवल काफ़ी बढ़िया हो, इनका थ्रस्ट जो डेटा है वो अच्छा हो, लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ पता होना चाहिए कि इनका जो टेस्ट है वो इंडिया की हॉट और ह्यूमिड कंडीशन में नहीं किया गया है, बल्कि ये रशिया की कंडीशन के हिसाब से सही है। और एक्सपर्ट्स का ऐसा मानना है कि जब ये इंडियन कंडीशन में आएंगे तो इसमें हमें एक बड़ा परफॉर्मेंस ड्रॉप देखने को मिल सकता है, जो तेजस के केस में अच्छा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। एक और चीज़, अभी ये जो एयरक्राफ्ट इंजन की स्वैपिंग की बात चल रही है, ये कोई आसान प्रोसेस नहीं होने वाला है, क्योंकि एक नए इंजन को कंसीडर करना, उसको इंटीग्रेट करना एक लेंदी प्रोसेस है, जहां पर हमें जो इंजन बे है उसमें मॉडिफिकेशन करनी पड़ेगी, दूसरे जो सिस्टम है उनमें मॉडिफिकेशन करनी पड़ेगी, एयर इंटेक्स को रीडिज़ाइन करना पड़ेगा और इन सब में तकरीबन तीन से चार वर्ष का समय लगेगा, तब जा कर के जो नया इंजन है वो तेजस में पावर किया जा सकता है या तेजस में इंटीग्रेट किया जा सकता है। अब यहाँ पर एक्सपर्ट्स तो यही मानते हैं कि इन सब चीज़ों में माथापच्ची करने से अच्छा है कि भारत को युद्ध स्तर पर अब कावेरी इंजन से ही उम्मीद रखनी चाहिए, क्योंकि कावेरी इंजन ही वो इंजन होगा जो सही मायने में हमारी रिक्वायरमेंट को पूरा कर पाएगा। अन्यथा चाहे रोल्स रॉयस हो, चाहे सैफरान हो, चाहे जनरल इलेक्ट्रिक हो, चाहे प्रैट एंड विटनी हो या यूनाइटेड इंजन कॉरपोरेशन हो, ये सब हमें आगे चल के लटका सकते हैं, ऐसा अनुमान एक्सपर्ट्स के द्वारा लगाया गया है। इस मामले की गंभीरता का अंदाज़ा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि इससे पहले Hindustan Aeronautics Limited की तरफ से जुलाई में एक रिपोर्ट सामने रखी गई थी, जहां पर उन्होंने इन सारी खबरों का खंडन किया था, जहां इंजन स्वैपिंग को लेकर बातचीत चल रही थी। रिपोर्ट्स में कहा गया कि अगर यहां पर इंजन के स्वैपिंग की बात की भी जाती है तो ये प्रोग्राम तीन से चार वर्षों तक जो है वो डिले फेस कर सकता है, या वर्स्ट के सिनेरियो में तकरीबन पाँच से छः वर्षों के डिले यहाँ पर फेस किया जा सकता है। हालांकि आर डी थर्टी थ्री इंजन को उन्नीस सौ नब्बे के दशक में कंसीडर किया गया था, लेकिन बाद में ये जो विचार है इसको त्याग दिया गया और जनरल इलेक्ट्रिक के जो इंजन है इनको कंसीडर कर लिया गया। अब यहाँ पर गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टैब्लिशमेंट की जहाँ तक बात रही तो इस समय वो कावेरी इंजन के सर्टिफिकेशन पर काम कर रहे हैं और एक बार जैसे ही ड्राई कावेरी इंजन को फाइनल सर्टिफिकेशन मिलता है तो उसके बाद यहाँ पर जो आफ्टर बर्नर मॉड्यूल है उनके साथ कावेरी इंजन को तैयार किया जाएगा। अब जनरल इलेक्ट्रिक की बात करें तो वो इंजन तो डिलीवर कर नहीं पा रहे हैं, लेकिन जी टी आर ई का कहना है कि वो लिमिटेड सीरीज प्रोडक्शन के तेजस में इन इंजन को टेस्ट कर सकते हैं, लेकिन भारतीय वायुसेना इसके विरोध में है। भारतीय वायुसेना का कहना है कि ये लिमिटेड सीरीज प्रोडक्शन के हमारे एयरक्राफ्ट हैं, ऐसे ही हम घटती स्क्वाड्रन की क्षमता से परेशान हैं और ऐसे में कोई मिसहैप हुआ और हमारा एयरक्राफ्ट क्रैश हुआ तो इससे भारतीय वायुसेना की कॉम्बैट कैपेबिलिटी में और फ़र्क पड़ सकता है। तो अभी यहाँ पर कोई फ्लाइंग टेस्ट बेड नहीं है जिससे कि हम कावेरी इंजन को टेस्ट कर पाएँ। लेकिन एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि मौजूदा जो कावेरी इंजन तैयार किया जा रहा है ये आफ्टर बर्नर लगने के बाद भी सिर्फ तिहत्तर से पचहत्तर किलोमीटर का थ्रस्ट जनरेट करेगा और ये किसी भी कीमत में जो हमारा तेजस प्लेटफॉर्म है उसके लिए सूटेबल नहीं है। इसके लिए ज़रूरी यही है कि इसे एज ए डेमोन्स्ट्रेटर इस्तेमाल किया जाएगा, लेकिन इसके बाद एक नए इंजन का डेवलपमेंट होगा जो कावेरी 2.0 के नाम से जाना जाएगा, जो कि 90 से ज़्यादा किलोमीटर का थ्रस्ट जनरेट करेगा। लेकिन आपको बता दें कि कितना भी जल्दी हम इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, इसमें कम से कम 8 से 10 वर्ष का समय लग जाएगा। तो यानी कुल मिलाकर के हमारे पास दो ही ऑप्शन है, या तो हम जनरल इलेक्ट्रिक के साथ मिल करके इस पूरे के पूरे मामले का ज-, अ, शीघ्र निस्तारण करें, या फिर हमें जो रशियन इंजन है इनके तरफ देखना पड़ेगा, क्योंकि इसके अलावा हमारे पास कोई दूसरा ऑप्शन फिलहाल तो नज़र नहीं आता जो कि भारतीय वायुसेना की दिक्कतों को दूर कर सके। दूसरे एंगल की बात की जाए तो लोग इसको पॉलिटिकल एंगल से भी देख रहे हैं, जहां पर ये माना जा रहा है कि अमेरिका भारत के ऊपर दबाव बनाना चाहता है और कनाडा के केस में जिस प्रकार अमेरिका कनाडा का समर्थन कर रहा है उससे भी लिंक करके इस पूरे के पूरे घटनाक्रम को देखा जा रहा है। कुछ लोग ये मानते हैं कि जानबूझकर अमेरिका भारत को ये इंजन नहीं दे रहा है और भारत के ऊपर एक दबाव बनाने की कोशिश अमेरिका के द्वारा की जा रही है। हालांकि आपको बता दें कि अभी हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का राजनाथ सिंह जी का जब दौरा हुआ था तो उस दौरान उन्होंने इस समस्या के बारे में अवगत करवाया था और तब कहा गया था जनरल इलेक्ट्रिक के द्वारा चीज़ें सामान्य हो रही हैं, हम जो उनके सप्लाई चेन में मेंबर्स हैं उनके साथ संपर्क में हैं और चीज़ों को शीघ्र अतिशीघ्र नॉर्मल करने का प्रयास भी किया जा रहा है। लेकिन उसके बाद से कोई बड़ा डेवलपमेंट हमें देखने को नहीं मिला, जो कहीं ना कहीं चिंता का विषय है और हमारे लिए दिक्कतें इसलिए भी बढ़ रही हैं क्योंकि अगर जनरल इलेक्ट्रिक इंजन डिलीवर सही समय पर ना कर पाया तो इसका खामियाजा हमें घटती स्क्वाड्रन क्षमता के तौर पर देखना पड़ सकता है, जिससे भारतीय वायुसेना ऑलरेडी काफ़ी परेशान है। ये बात अलग है कि पहले दो एयरक्राफ्ट डिलीवरी के लिए तैयार हैं, लेकिन उसके बाद जो प्रोडक्शन रेट है वो इंजन डिलीवरी पर ही निर्भर करेगा, जो कि अगले वर्ष के पहले बहुत कम उम्मीद है कि हमें देखने को मिलेगी। तो आपका इसको लेकर क्या विचार है? क्या अमेरिका इंटेंशनली ये काम कर रहा है या वाकई उनके पास जो सप्लाई चेन इशूज़ हैं उनसे वो परेशान है? आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।